दोस्तों, इस वीडियो में हम क्लास टेंथ के साइंस में बायोलॉजी के आनुवांशिकता एवं जैव विकास के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे। ये क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और इस वीडियो में मैंने केवल उन्हीं क्वेश्चनों को पिक किया हुआ है जो पिछले दस साल में पूछे गए हैं और इस बार भी पूछे जाएंगे। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है और बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। जो इस वीडियो को पूरा देखेगा उसी को इसका फ़ायदा मिलेगा। तो बने रहना हमारे इस वीडियो में लास्ट तक, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको ऐसे ही वीडियो नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए सबसे पहले हम पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, ग्रेगर जॉन मेंडल पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ये क्वेश्चन दो नंबर से ज़्यादा भी नहीं आएगा और इसमें आपको क्या करना है कि ग्रेगर जॉन मेंडल का लिख देना है जन्म कहाँ हुआ था और किस सन में हुआ था, किस देश में हुआ था, बस इतना आपको लिख देना है। दो नंबर क्वेश्चन है और ये पिछले दस सालों में केवल एक बार पूछा गया है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट तो नहीं है पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन है मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए मटर के पौधे को क्यों चुना। ये भी शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, दो नंबर में पूछा जाएगा और ये पिछले दस सालों में दो से तीन बार पूछा गया है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको जरूर याद कर लेना। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन है मेंडल के प्रभावी तथा अप्रभावी लक्षण क्या हैं। यानी कि जो मेंडल की शब्दावली है उसमें इन्होंने प्रभावी तथा अप्रभावी लक्षण बताए हैं, आपको उसको लिख देना है। और ये क्वेश्चन चार नंबर से कम में नहीं आता है, यानी लॉन्ग आंसर टाइप में आता है और ये पिछले विगत वर्षों में बहुत बार पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद चौथा क्वेश्चन, यह है जीनोटाइप व फिनोटाइप क्या है। यानी जीनोटाइप क्या है, फिनोटाइप क्या है, आपको इसको बताना है और ये क्वेश्चन दो नंबर में आता है और पिछले दस सालों में लगभग ये चार बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन, संकर किसे कहते हैं। फिर छठा, एक संकर संकरण क्या है। संकर किसे कहते हैं, ये दो नंबर में आता है, पर एक संकर संकरण क्या है ये आपका बहुविकल्पीय में आ जाएगा या ये भी दो नंबर में आएगा। मतलब कि ये सारे क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा नंबर में नहीं आते हैं। जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और ज़्यादा नंबर में आते हैं, उन उन क्वेश्चनों को आप देखिए। अब इसके बाद है द्विसंकर संकरण क्या है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत बार पूछा गया है और पूछा जाएगा। यानी कि यहाँ पर देखिए डबल लाइन लगी हुई, ये बहुत ही बार पूछा गया है पिछले विगत वर्षों में। तो द्विसंकर संकरण जब आता है तो ये चार नंबर में आता है लॉन्ग आंसर टाइप में, इसे याद कर लेना। इसके बाद नौवां क्वेश्चन, नौवां क्वेश्चन है समयुग्मजी किसे कहते हैं। तो समयुग्मजी आपको पता होगा, जैसे कि किसी लक्षण को प्रकट करने के लिए अगर दोनों एलील समान होते हैं तो उसे समयुग्मजी कहते हैं। तो समयुग्मजी, विषमयुग्मजी, इसे याद कर लेना। इसके बाद ग्यारहवां क्वेश्चन, बैक क्रॉस क्या है। बैक क्रॉस यानी जिसे आप हिंदी में संकर पूर्व संकरण कहते हैं। इसके बाद नेक्स्ट बारहवां क्वेश्चन, जीन किसे कहते हैं।
जीन किसे कहते हैं? इस क्वेश्चन का आंसर आपको मेंडल की शब्दावली से मिल जाएगा। अगर आपको मेंडल की शब्दावली तैयार है, यानी कि आपको पता है कि मेंडल ने अपनी शब्दावली में कितने पॉइंट्स को बताए हैं, तो आपका दो नंबर पक्का है। क्योंकि देख देख सकते हैं यहाँ पर एक संकर संकरण, द्विसंकर संकरण, जीनोटाइप, फिनोटाइप, संकर, ये सब क्या है, मतलब कि जो सब मेंडल की शब्दावलियाँ हैं उनमें से इसमें ज़्यादा क्वेश्चंस फंसे हुए हैं। मेंडल की शब्दावलियाँ बहुत ही महत्वपूर्ण है, उसे तैयार जरूर कर लेना। बहुत ही क्वेश्चंस फंसते हैं और इस बार भी फंसेंगे। इसके बाद तीसरा, मेंडल की प्रभाविता के नियम की व्याख्या कीजिए, यानी कि मेंडल का प्रभाविता का नियम क्या है। तो इसको आपको देखिए, सबसे पहले अगर आपको लिखना है तो लिखते वक्त एक चीज़ ध्यान रखना कि जैसे सोने पर सुहागा जिसे कहते हैं, अगर आप उसमें थोड़ा बढ़ चढ़ कर लिख देते हैं तो आपको अच्छे नंबर मिलते हैं। तो जैसे प्रभाविता का नियम है तो बहुत से लोग होते हैं केवल प्रभाविता का नियम लिखते हैं, लेकिन अगर आप इसमें ये सब लिख देंगे कि मेंडल ने मेंडल का पहला नियम प्रभाविता का नियम था वगैरह वगैरह, मतलब कि थोड़ा बढ़ा चढ़ा कर लिखेंगे तो आपको पूरे नंबर मिलेंगे। और प्रभाविता का नियम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये पिछले दस सालों में लगभग छः से या सात बार पूछा गया, यानी देख सकते हैं कि लगभग हर बार ये क्वेश्चन आया हुआ है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस बार भी आ सकता है। इसके बाद चौदहवां क्वेश्चन, मेंडल के तीनों नियमों की व्याख्या कीजिए। ये लॉन्ग आंसर टाइप में आएगा, छः नंबर में ये क्वेश्चन आता है, इसे भी आपको तैयार कर लेना है। इससे अगर आ गया तो छः नंबर तो आपको पक्का मिल जाएगा और आ सकता है। इसके बाद पंद्रहवां क्वेश्चन, समजात समजात गुणसूत्र और लिंग गुणसूत्र किसे कहते हैं? ये आपको याद कर लेना है, समजात गुणसूत्र, लिंग गुणसूत्र, ये आपको काफ़ी काम देने वाला है। ये अभी भी है और आगे चलकर भी आपको अगली क्लासेस में मिलेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे याद कर लेना। अगर ये इस बार नहीं आता है पेपर में तो जब आप अगली क्लासेस में पहुंचेंगे तो ये वहाँ पर भी पूछा जाता है और आपके काम आएगा। तो सभी क्वेश्चन याद कर लेना, सभी महत्वपूर्ण हैं, ऐसा नहीं है कि कोई महत्वपूर्ण नहीं है, कोई भी पूछा जा सकता है। इसके बाद सोलहवां क्वेश्चन, डार्विनवाद की व्याख्या करें। डार्विनवाद क्या है, मतलब कि सबसे पहले क्या करना है आपको डार्विनवाद पर एक टिप्पणी लिख देनी है, जैसे डार्विनवाद कब दिया गया, कैसे हुआ, किस जहाज़ से डार्विन ने पूरे विश्व की यात्रा की, ये सब लिख देंगे तो थोड़ा आपका देखने में बड़ा लगेगा। तो व्याख्या करनी है पूरे डार्विनवाद की, तो छः नंबर का क्वेश्चन कम से कम होगा और डबल लाइन लगी हुई है, यानी कि डार्विनवाद से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनते हैं। और अगर आपको डार्विनवाद तैयार है तो हर बार यही नहीं पूछा जाता कि डार्विनवाद क्या है। जैसे कि आ जाएगा डार्विनवाद के जीवन संघर्ष पर व्याख्या करें, या डार्विनवाद के संतानोत्पत्ति की प्रचुर क्षमता पर व्याख्या करें, या डार्विनवाद किसने दिया था, यानी डार्विनवाद से बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चंस फंसते हैं। तो पूरा अगर आपको डार्विनवाद याद रहेगा तो आपको अच्छा से आप अपना क्वेश्चन दे पाएंगे, सॉरी उत्तर दे पाएंगे। इसके बाद सत्रहवां क्वेश्चन, उत्परिवर्तनवाद को संक्षेप में बताइए। तो उत्परिवर्तन आप आपको याद कर लेना है। इसके बाद नव डार्विनवाद क्या है, तो नव डार्विनवाद यानी कि देखिए डार्विनवाद यहाँ पर भी, डार्विनवाद यहाँ पर भी, ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं। और इसके बाद नेक्स्ट पेज पर है, नेक्स्ट पेज कैमरा तक नहीं पहुँच पा रहा है, इसीलिए देखिए एक क्वेश्चन लास्ट में एक क्वेश्चन छूट गया है, मैंने यहाँ पर पिक नहीं किया। एक वो क्वेश्चन है लैमार्कवाद की व्याख्या करें।
अगर आपको इतने क्वेश्चन आपके तैयार हैं तो गारंटी के साथ कह सकता हूं कि अगर इस लेसन के कोई भी क्वेश्चंस आएगा तो आपको अगर ये क्वेश्चंस आपने पूरे देख लिया है तो इसमें से ही आएगा और इसके अलावा कहीं से भी क्वेश्चन इस लेसन से आ ही नहीं सकता है। अगर आपको ऐसे ही लेसन वाइज और भी क्वेश्चंस चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ताकि मैं हर लेसन का आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे सकूं। और ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे, यानी इंपॉर्टेंट थे कि नहीं, आपको कैसा लगता है, ये भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो एक बार फिर से द्वि द्विसंकर संकरण, प्रभाविता का नियम, डार्विनवाद, उत्परिवर्तनवाद और क्या कहते हैं मेंडल की शब्दावलियाँ, मेंडल का प्रभाविता का नियम और लैमार्कवाद, इतने क्वेश्चंस जरूर तैयार करना, इसमें से ज़्यादा पूछा जाता है। तो बस इस वीडियो में इतना ही था। आशा है वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको ऐसे ही वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो मैं मिलूंगा आपको इस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.